देखो अपने अंदर देवी तत्व भी है और आसूरी तत्व भी एक संग रहते हैं। आप जागृत किसको करते हो उसके हिसाब से आपका जीवन और जीवन को दिशा और गती मिलता है। एक माँ ने अपने छोटे से पोटे को एक सुन्दर बात कही और कहा कि देख बेटा अपने शरीर के अंदर दो शेर हैं। प्रोद, इर्शा, द्वेश, निंदा के लक्षन धराक है। अच्छा, ये दो शेर अपने अंदर रोज लड़ते रहते हैं, तो दादी ये बताओ, इसमें से जीतता कौन है? और जब पुछा कि इसमें से जीतता कौन है? तो दादी ने कहा कि तू जिसको बल्वान बनाता है वो अंदर जीतता है, और बल्वान कौन बनता है? कि उसको जो चाहिए, वो अपन दे रहे हैं, उसको जो डिमांड है, वो अपन सप्लाइ कर रहे हैं, तो वो अंदर रहा शेर बल्वान होता है, तो हमारे अंदर भी ये दोनों शेर हैं,